नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। माननीय राज्यपाल श्री सी.पी. राधाकृष्णन ने आज मकंदगंज,हजारीबाग में 69वीं मध्याह्न भोजन रसोई अक्षय पात्र किचन का उद्घाटन किया। उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि अक्षय पात्र किचन की योजना एक योजना ही नहीं, एक मौन क्रांति है, जो बच्चों को आगे लाने में और बच्चों के भविष्य को संवारने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है। मनुष्य की पहली जरूरत भूख शांत करना है। स्वामी विवेकानंद जी ने कहा है, सामने में जब कोई मनुष्य भूखा हो तो उसे भोजन देना चाहिए, न कि भाषण। भूखे होने की स्थिति में बातों को ग्रहण करने की क्षमता भी कम हो जाती है। देश भर में संचालित अक्षय पात्र किचन के द्वारा हर दिन लगभग 23 लाख बच्चों को भोजन मिलता है। ये मानवता की बहुत बड़ी सेवा है। राज्यपाल महोदय ने कहा कि उन्होंने झारखंड के 24 जिलों में परिभ्रमण के दौरान पाया कि झारखंड में कुपोषण की समस्या है और इस समस्या से निजात पाने में अक्षय पात्र किचन अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। झारखंड खनिज संपदा से परिपूर्ण है। इसका उपयोग लोगों के भलाई के लिए एवं उनके जीवन स्तर को उठाने के लिए किया जाना चाहिए। राज्यपाल महोदय ने कहा कि अक्षय पात्र किचन की इस योजना से बच्चों का पोषण तो होगा ही, स्कूल में उनकी उपस्थिति भी बढ़ जाएगी। उन्होंने कहा कि इस किचन में स्थानीय कृषकों से उत्पादित ताजा सब्जियों का उपयोग किया जाएगा। इससे वे आर्थिक रूप से समृद्ध होंगे। शिक्षा के साथ बच्चों को पौष्टिक भोजन भी मिले, इसलिए पीएम पोषण योजना भी शुरू की गई है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने खाना पकाने के लागत में 9.6% की बढ़ोतरी को मंजूरी दी है। उनके द्वारा कोरोना महामारी के समय प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना शुरू की गई थी, जिसके तहत अभी भी खाद्यान्न उपलब्ध कराया जा रहा है। राज्यपाल महोदय ने कहा कि सभी घरों में शुद्ध पेयजल जलपूर्ति के लिए जल जीवन मिशन शुरू किया गया है। इस योजना का आच्छादन 8% से बढ़कर 29% हो गया है। अगले 2 वर्षों में 90% आच्छादन का लक्ष्य रखा गया है। लोगों के बेहतर स्वास्थ्य के लिए झारखंड में एम्स अस्पताल खोला गया है एवं अन्य अस्पतालों की बेहतरी के लिए लगातार कार्य किया जा रहा है। किसान अधिक से अधिक अन्न उत्पाद कर सके, इसके लिए समुचित सिंचाई की व्यवस्था की जा रही है। राज्यपाल महोदय ने कहा कि सरकार की योजनाओं में लोगों की सहभागिता से योजनाएं पुष्पित एवं पल्लवित होती है। राज्यपाल महोदय ने हजारीबाग जिला के विभिन्न गुन्नब्बे विद्यालयों में डीएमएफटी मदद से किचन शेड निर्माण का शिलान्यास किया। उन्होंने डीएमटी मद से जिला परिषद चौक हजारीबाग में पुस्तकालय सह संग्रहालय निर्माण कार्य का भी शिलान्यास किया।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।